Dear student, welcome to all. जैसा कि आप सबको अवगत है पहले से कि बायोलॉजी class 10 की क्लास चल रही है। class 10 की क्लास में हम लोग जो है ये दूसरा वीडियो है और इसके पहले जो वीडियो हम लोग पढ़ चुके हैं, पहला चैप्टर पढ़ रहे हैं जैव प्रक्रम, और जो दूसरा वीडियो आज पढ़ना है उस वीडियो में आज की जो टॉपिक है वो है पोषण। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में ये बता रखा था कि जीवन जीने के लिए हमको ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है और जो ऊर्जा हमको किसके रूप में मिलती है, पोषण के रूप में मिलती है। पोषक तत्वों को हम खाते हैं, उसी कहते हैं पोषण कहते हैं, तो पोषण के रूप में मिलती है। अब हमको इन्हीं चीज़ों को पढ़ना है, डिटेल में इनके बारे में समझना है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और बहुत पसंद आएगा, इसलिए अपने दोस्तों को अभी शेयर कर दीजिए और चैनल को लाइक कर लीजिए ताकि वो भी इसे पढ़ सकें। चलिए, जब हम टहलते हैं या साइकिल की सवारी करते हैं, ठीक, जब हम टहलते हैं या साइकिल की सवारी करते हैं तो हम ऊर्जा का उपयोग करते हैं, ठीक। आप कोई काम करते हैं तो आपकी ताकत लगती है, जिसे हम लोग ताकत कहते हैं, ऊर्जा का उपयोग करते हैं। उस स्थिति में भी जब हम कोई आभासी क्रियाकलाप नहीं कर रहे हैं, उस स्थिति में जब हम कोई आभासी क्रियाकलाप नहीं कर रहे हैं, यानी जब हम आराम कर रहे हैं, कहते हैं ना कि आराम करने के लिए भी स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है, आराम करने के लिए भी स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप बीमार होते हैं, आपने कक्षा 9 में पढ़ा होगा, जब आप बीमार होते हैं, डिजीज, डिसएज, यानी आप आराम नहीं कर पाते हैं, क्योंकि नींद के समय आपको नींद नहीं आएगी, आपको पेन होती रहेगी, दर्द, तो आराम करने के लिए भी आपको क्या चाहिए, आपके पास ऊर्जा होनी चाहिए, आपको स्वस्थ होना चाहिए। तो कह रहा है कि जब हम कोई आभासी क्रियाकलाप नहीं करते हैं, हमारे शरीर में क्रम की स्थिति के अनुरक्षण करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती, तब भी हमारे शरीर की रक्षा करने के लिए किसकी आवश्यकता पड़ती है, ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है। जैसे वृद्धि, एक सेकेंड, वृद्धि, विकास, प्रोटीन संश्लेषण आदि में हमें बाहर से भी पदार्थों की आवश्यकता होती है। यह ऊर्जा का स्रोत पदार्थ जो हम खाते हैं वह भोजन है। कह रहा है कि अगर हमारे शरीर की वृद्धि होना, वृद्धि कैसे होगी, हमारा विकास होता है। आप देखते हैं ना, बहुत सारे पाउडर आते हैं बच्चों को लगाने के लिए, बहुत सारे तेल आते हैं, बहुत सारी क्रीम आती हैं, तो लगाई क्यों जाती है, बच्चों के शरीर का विकास होता है। उसी प्रकार से हमारी सेलों के विकास करने के लिए, मैंने पिछले वीडियो में आपसे चर्चा की थी, कोशिकाओं शरीर का विकास दो प्रकार से होता है। एक विकास होता है नंबर ऑफ सेल बढ़ना, यानी कोशिकाओं की संख्या की वृद्धि करना, और दूसरा विकास होता है कोशिकाओं का मास का बढ़ना, द्रव्यमान का बढ़ जाना, उसके मास का बढ़ जाना। आप जानते हैं कि जैसे आपके पास एक गुब्बारा, मैंने सपोज के लिए लिया कि एक गुब्बारा है, अब इसकी संख्या, इसकी जो आकार प्रकार दो जगह, इस गुब्बारे को आप फुला दीजिए तो गुब्बारे का शेप कुछ इतना बड़ा हो जाएगा, बर्थडे वाला आपने देखा होगा। लेकिन सिचुएशन को चेंज करिए, अगर आपके पास एक गुब्बारा, दो गुब्बारा, दस गुब्बारा, बीस गुब्बारा, आप ऐसी तरह से गुब्बारे फैला दिए, तब भी तो आपके पास गुब्बारों की संख्या बढ़ गई।
तो गुब्बारों की साइज बढ़ना और गुब्बारों का शेप बढ़ना, ये दोनों चीज़ें किसमें आते हैं? वृद्धि और विकास में आते हैं। ठीक, प्रोटीन संश्लेषण करना, आपके शरीर, आपने पीछे पढ़ा होगा, कार्बोहाइड्रेट क्या कहते हैं? ऊर्जा देने वाला स्रोत। कार्बोहाइड्रेट क्या कहते हैं? ऊर्जा देने वाला स्रोत। प्रोटीन को क्या कहते हैं? बॉडी बिल्डिंग फूड, यानी शरीर निर्माण करने वाले पदार्थ कहे जाते हैं प्रोटीन। तो शरीर के निर्माण के लिए प्रोटीन की, इन सबको हमको कहाँ से मिलते हैं? इन सबको पाने के लिए हमें बाहरी पदार्थों की आवश्यकता पड़ती है, जो ऊर्जा के स्रोत होते हैं, जिसे हम खाते हैं, और जिसको हम खाते हैं उसी को क्या कहते हैं? भोजन कहते हैं। हम जिस पदार्थ को खाते हैं उसे क्या कहते हैं? भोजन कहते हैं। अब बात करते हैं सजीव अपना भोजन कैसे प्राप्त करते हैं। सजीव अपना भोजन कैसे प्राप्त करते हैं? सभी जीवों में ऊर्जा तथा पदार्थ की सामान्य आवश्यकता समान है। कह रहा है सभी जीवों में जितने भी जीव हैं, ऊर्जा तथा पदार्थों की सामान्य आवश्यकता समान है। सबको ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है, चाहे वो छोटा जीव हो, चाहे बड़ा जीव हो, चाहे वो हाथी हो या ये कह दें छोटी सी चींटी हो, सबको ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है। लेकिन उसकी आपूर्ति भिन्न विधियों से हो सकती। अब जो हाथी खाएगी वो चींटी तो खाएगी नहीं, जो पौधा खाएगा वो मनुष्य तो खाएगा नहीं, ठीक है, जो कवक खाएगा वो तो मनुष्य खाएगा नहीं, ठीक। तो इस तरह से अलग-अलग पदार्थों के लिए अलग-अलग जीवों की अलग-अलग भोजन की आवश्यकता हो सकती है, लेकिन ऊर्जा की आवश्यकता सबको होती है। जो उसके अंदर का तत्व है, जो ताकत है, उसकी आवश्यकता सबको होती है। कुछ जैव अकार्बनिक स्रोतों से कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के रूप में सरल सरल पदार्थ प्राप्त करते हैं। कह रहा है कुछ जीव ऐसे हैं जो अकार्बनिक स्रोतों से कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के रूप में सरल पदार्थों से ऊर्जा प्राप्त करते हैं, वे स्वपोषी कहलाते हैं। तो अब आप हेडिंग क्या डालेंगे कि सजीवों तथा भोजन, सजीवों में भोजन की प्राप्ति, पहले हेडिंग डालेंगे स्वपोषी और लिखेंगे वे जीव जो अपना भोजन सरल अकार्बनिक पदार्थों तथा के स्रोत कार्बन डाइऑक्साइड जल के रूप में प्राप्त करते हैं, उन्हें हम स्वपोषी कहते हैं। इनमें सभी हरे पौधे, उदाहरण इनमें सभी हरे पौधे तथा कुछ जीवाणु आते हैं। अन्य जीव अन्य जीव जटिल पदार्थों का उपयोग करते हैं। इन जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में खंडित करना अनिवार्य है ताकि ये जीव समारक्षण तथा वृद्धि में प्रयुक्त हो सकें। अब बताइए कि आप अगर कोई कठोर पदार्थ खाते हैं, जैसे आप सेब खाते हैं तो आपको पता है सेब में आयरन पाया जाता है। अब आयरन का बना हुआ पदार्थ उसके अंदर आयरन तत्व पाया जाता है, सेब पचेगा तभी तो आयरन मिलेगा। तो पहले हम पदार्थ को खाते हैं, जो जटिल पदार्थ होता है उसे खाते हैं, फिर सरल पदार्थ में हमारे शरीर उसे तोड़ती है और फिर हमें किसकी मात्रा मिलती है, आयरन मिलता है। एक हम उदाहरण बता रहे हैं, तो उसके अंदर का तत्व हमें प्राप्त होता है ताकि ये जीव संरक्षण और वृद्धि में प्रयुक्त हो सके।
इस प्राप्त, इसे प्राप्त करने के लिए जीव जैव प्रक्रम का उपयोग करते हैं, जिसने एंजाइम कहते हैं। कह रहा है कि इन्हें पचाने के लिए जीव में अलग अलग प्रकार के एंजाइम निकाली जाती हैं, जो भोज्य पदार्थों को डाइजेस्ट करके, पचा करके उन्हें उपयोगी बनाते हैं, तो उसे क्या कहते हैं हम? एंजाइम कहते हैं। अतः विषमपोषी उत्तरजीविता, विषमपोषी उत्तरजीविता के लिए प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से हम स्वपोषी पर आश्रित होते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा गया विषमपोषी, एक होते हैं स्वपोषी, एक होते हैं विषमपोषी। स्वपोषी कहाँ गया? ऊपर यहीं की था ना। एक होता है स्वपोषी और एक होता है विषमपोषी। स्वपोषी में कौन आते हैं? हरे पौधे और जीवाणु आते हैं। तथा विषमपोषी में वे सभी जंतु आते हैं जो अपना भोजन नहीं बनाते, बल्कि किस पे आश्रित होते हैं? कह रहा है प्रत्यक्ष रूप से या परोक्ष रूप से हम किस पे आश्रित होते हैं? स्वपोषी पे। उदाहरण जैसे समझते हैं कि मान लो कि एक बकरी है और उस बकरी को भोजन करना है, तो बकरी पौधे पे कैसे आश्रित है? प्रत्यक्ष रूप से आश्रित। तो किसको खाएगी? पौधे को खा जाएगी। लेकिन एक शेर है और उस शेर को भोजन करना है, तो शेर किसको खाएगा? पौधे को खाएगा। पौधे को तो खाएगा नहीं, किसको खाएगा? बकरी को खाएगा। ठीक, तो पौधे को, शेर को ऊर्जा कहाँ से मिली? बकरी से। और बकरी को ऊर्जा कहाँ से मिली? पौधे से। अगर पौधा ना हो तो क्या बकरी रहेगी? अगर बकरी नहीं रहेगी तो क्या शेर का पेट भरेगा? इसलिए कहीं ना कहीं तो शेर कैसे आश्रित हुआ पौधे पर? अप्रत्यक्ष तौर पे। वो सीधे पौधे को नहीं खाता, बल्कि किसको खाता है? पौधे के खाने वाले जंतु को खाता है। तो कैसे हो गया? अप्रत्यक्ष। और जो प्रत्यक्ष डायरेक्ट पौधे को खाता है उसे क्या कहते हैं? प्रत्यक्ष। तो या अप्रत्यक्ष को हम परोक्ष कहते हैं। ठीक, तो दो प्रकार से हम भोजन लेते हैं। किससे? स्वपोषी पौधों से, यानी पौधों से। जंतु तथा कवक इस प्रकार के विषमपोषी जीवों में सम्मिलित हैं। उदाहरण कौन है? सभी जंतु और कवक। कवक किसे कहते हैं? जिसे मशरूम। ठीक, स्वपोषी पोषण, अब एक एक को समझते हैं। स्वपोषी पोषण की हेडिंग डालेंगे, इसको डिटेल में पढ़ेंगे, थोड़ा सा इसको जूम करते हैं। हाँ चलिए देखते हैं, ये थोड़ा सा आ नहीं रहा, हाँ अब ठीक है, चलिए स्वपोषी पोषण।